हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ कैश्यू चिकन। इसके लिए आपको चाहिए एक किलो चिकन और एक कप आप दही ले लीजिए, फ्रेश दही, ginger garlic paste one teaspoon, red chilli powder, हल्दी दो चम्मच और कैश्यू लगेंगे पंद्रह से सोलह दाने, देन नमक स्वाद अनुसार। अब आपने क्या करना है, जो ग्राइंडर लेना है, ग्राइंडर के अंदर आपने थोड़ा दही लेना है। दही अभी थोड़ा ही लीजिए क्योंकि आपको कैश्यू को अच्छे से ग्राइंड करना है, पेस्ट बनाना है उसको। तो हम पानी नहीं डाल रहे, इसलिए हम लोग दही डाल रहे हैं। ये आप ले लीजिए दही, बाकी का दही हम बाद में चिकन में ऐड करेंगे और ग्राइंड कर दीजिए। तो ये आपका अच्छे से ग्राइंड हो गया। अभी आपने क्या करना है, ये सब आपको इस चिकन के अंदर ऐड करते जाना है। ये कैश्यू का पेस्ट जो दही के साथ ग्राइंड किया है, ऐसे ही आपको साथ में, मतलब आपको ये बाकी का दही ये भी आप इसमें ऐड कर दो। फ्रेश कर्ड होना चाहिए, पानी नहीं होना चाहिए इसके अंदर ज़्यादा। ये कर्ड भी ऐड कर दिया। अब साथ ही में आप ये two teaspoon turmeric powder add कर दो, then one teaspoon red chilli powder और थोड़ा आप इसमें जिंजर गार्लिक का एक चम्मच अभी डाल दीजिए और नमक स्वाद अनुसार। फिर आपने इसको क्या करना है, आपको क्या करना है, सब एक साथ में मिक्स करना है अच्छे से। अभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं सब मसाले चिकन में। आपने इसको अच्छे से बंद करके और फ्रिज के अंदर दो से तीन घंटे के लिए मैरिनेट करना है। मैरिनेटेड चिकन रेडी है। अब आपको तड़के के लिए क्या-क्या चाहिए, कसूरी मेथी दो चम्मच, ऑयल चाहिए, साथ में आपको ये खड़े मसाले चाहिए जैसे कि तेज पत्ता, दालचीनी, लौंग और ये छोटे से काले ब्लैक पेपर, देन दो मीडियम साइज़ के प्याज और नमक स्वाद अनुसार। चलिए अब आप पैन गरम कर लीजिए, ऑयल डाल दिया उसमें। ऑयल के साथ ही अभी आपको सारे आपको अपने खड़े मसाले जो आपको बताए थे होल, जैसे कि तेज पत्ता, सिनेमन स्टिक डाल दिया, ये कुछ ब्लैक पेपर के दाने, लौंग, इनको थोड़ा क्रैकल होने दीजिए। उसके बाद में आपको दो मीडियम साइज़ के जो चॉप्ड अनियन थे वो भूनना है। मेक श्योर उसको प्याज को आपको बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है। चलिए अब आपका प्याज हो गया रेडी। इसको ज़्यादा भूनना नहीं है, लाल नहीं करना, गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। आपने इसमें अभी मैरिनेटेड चिकन डाल देना है।
अब आप इसमें साथ ही नमक डाल दीजिए। नमक देख के डालना, आपने मैरिनेशन में भी डाला है और कसूरी मेथी। अब इसके बाद आपने इसको थोड़ा सा हिला दो, फिर कवर करके आपको इसको पकाना है। आपने इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है, दही ही पानी छोड़ेगी। चलिए अब चिकन आपका रेडी हो गया है। अगर आपको मेरा ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड subscribe कीजिए। Thanks for watching once again.